Hi guys, welcome back to another video of Accounts Adda. आज हम accounting equation के चैप्टर को समाप्त करने वाले हैं। हमने अभी तक अमूमन तीन वीडियो देख ली हैं। सबसे पहले accounting equation का कॉन्सेप्ट समझा, फिर छोटे मोटे क्वेश्चन करे, फिर बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन की प्रैक्टिस करी। आज तुम्हारे डर से सामना करवा रहे हैं जो कि है word problem. और यकीन मानिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद जब आप अपना पेपर देने जाओगे ना, तो आप भगवान से दुआ करोगे कि हे भगवान, काश काश word problem आ जाए, क्योंकि उनसे आसान कुछ भी नहीं है। चलिए शुरू करते हैं। जब भी हम word problem की बात करते हैं तो एक्चुअल में हमें जो डर लगता है वो word problem से नहीं, उनमें मौजूद कुछ शब्दों से, जैसे कि ओपनिंग कैपिटल, जैसे कि क्लोजिंग कैपिटल, जैसे कि क्रेडिटर, जैसे कि टोटल एसेट, जैसे कि टोटल लायबिलिटी। अब जिन लोगों ने word problem के क्वेश्चन कभी भी ट्राई किए हैं वो सब इन शब्दों के डर से वाकिफ है, पर जिन लोगों ने अब तक ट्राई नहीं किए, सच्चे सब्सक्राइबर, तो जिन लोगों ने अब तक ट्राई नहीं किए उन लोगों को पहले मैं एक थोड़ा सा ब्रीफिंग देता हूं। Word problem का मतलब कुछ नहीं है, आपने जो accounting equation का क्वेश्चन करा है उस क्वेश्चन को समराइज करके दो लाइन में बता दिया जाता है और आपको उनकी मदद से फिल इन द ब्लैंक्स को भरना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए asset is equal to capital plus liability आपने अब तक पढ़ा है। अगर मैं आपको कह दूं कि एसेट है जनाब 10 लाख के, कैपिटल है 4 लाख की, तो ये बताइए लाइबिलिटी कितनी है। तो कोई भी नौसिखिया बहुत आराम से बता देगा कि सर लाइबिलिटी हो गई 6 लाख। ये जब शब्दों की मायाजाल में लपेट के दिखाया जाता है तो उसको word problem कहते हैं, पर एट द एंड करना आपको इतना ही है। पहले मैं आपको थोड़ा ये समझाता हूं कि इन शब्दों का एक्चुअल में मतलब क्या होता है। अगर एक बार मतलब समझ गए तो आप बोलोगे अरे चले क्या ही बच्चे वाली बात है। देखो इसको समझने के लिए थोड़ा सा पीछे चलते हैं, यानी पिछली वीडियो। पिछली वीडियो में आपने और मैंने मिलकर एक बड़ा सा क्वेश्चन सॉल्व करा था। ये हमारा पहला क्वेश्चन था पिछली वीडियो का, और उसको सॉल्व हमने करके दोनों ने मिलकर जब सॉल्व करा था तो ऐसा आंसर निकाला था, ये मैं हूं, ये क्वेश्चन है और ये वापस मैं हूं। हम लोगों ने इस तरीके का एक सॉल्यूशन करा था। इस सॉल्यूशन के अंदर कैश आया, फर्नीचर आया, स्टॉक आया, डेटर आया, कैपिटल आया, क्रेडिटर आया। जैसे जैसे हमने ट्रांजैक्शन देखे वैसे वैसे हम इसमें फिल करते हैं। कभी कैपिटल में कुछ भी नहीं जुड़ा, कभी कैपिटल में कुछ जुड़ा, कभी कैपिटल में कुछ माइनस हुआ, कभी वापस माइनस हुआ, एंड एट द एंड हमारे पास एक कैपिटल निकल कर आ गई।
सिमिलरली बाकी सभी चीजों में भी ऐसा हुआ, चाहे वो क्रेडिटर हो, चाहे वो कैश हो, चाहे वो फर्नीचर हो, चाहे वो स्टॉक हो, चाहे वो डेटर हो, हर जगह बहुत सारे प्लस माइनस हुए और प्लस माइनस होके हमें फाइनली कुछ अमाउंट नीचे देखने को मिला। उस अमाउंट को लेकर उसकी मदद से हम लोगों ने बना दी एक बैलेंस शीट जो कि मैच कर। एक चीज को यहां पर समझना, इस बैलेंस शीट के अंदर जो जो अमाउंट हमने लिखे हैं यहां पर, क्या वो इस क्वेश्चन का एंड रिजल्ट है? बोलो हाँ। इस क्वेश्चन को SOLVE करके हमने जो आंसर निकाला था वही हमने यहां लिखा। क्या मैं ये कह सकता हूं कि ये बैलेंस शीट पूरा क्वेश्चन SOLVE करने के बाद आई? कह सकता हूं। क्या मैं ये कह सकता हूं कि पूरे साल में जितने भी ट्रांजैक्शन हुए, ये रहा पूरा साल, उन सारे ट्रांजैक्शनों को करने के बाद एट द एंड मुझे ये बैलेंस शीट मिली? बोलो हाँ। इसका मतलब है जनाब ये जो बैलेंस शीट है ना, ये आपकी क्लोजिंग बैलेंस शीट है। क्या है? क्लोजिंग बैलेंस शीट या balance sheet at the end कहलाती है। सिमिलरली इस बैलेंस शीट में मौजूद हर एक एलिमेंट भी क्लोजिंग एलिमेंट कहलाया जाता है, क्योंकि वो आपका साल अंत होने पर बना है। जैसे सबसे पहली चीज जो इसके अंदर दिख रही है वो आपको कैपिटल दिख रही है, तो जो 86,000 है ना, इसी को हम क्लोजिंग कैपिटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Closing capital. सिमिलरली जो क्रेडिटर है उनको क्लोजिंग क्रेडिटर या क्रेडिटर एट द एंड बोला जाता है। तो सर अगर ये क्लोजिंग है तो फिर ओपनिंग किसको कहते हैं? ओपनिंग बेटा इसको कहते हैं। किसको कहते हैं? इसको, यानी जो साल की शुरुआत में आए। समझ गए? अरे हाँ सर समझ गए। सबसे बड़ा सवाल अभी भी हमारा क्लियर नहीं हुआ है। चलो हमें ये तो समझ में आया ये क्या है, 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 पर अभी एक सवाल नहीं क्लियर हुआ। सर अगर क्वेश्चन में ओपनिंग कैपिटल गिवन होगी तो मैं क्लोजिंग कैपिटल कैसे निकालूंगा? कई सारे क्वेश्चन है अपने पास, आप SOLVE करेंगे बैठकर। अगर क्वेश्चन में ओपनिंग कैपिटल गिवन होगी तो मैं क्लोजिंग कैसे निकालूं? तो इसका जवाब ढूंढने के लिए आपको चार धाम की यात्रा नहीं करनी पड़ेगी, ना ही किताबों के पन्ने टटोलने पड़ेंगे। आपने पिछली वीडियो में जो सवाल SOLVE करे थे उन्हीं सवालों में इसका जवाब है। देख लो यहां पर ये ओपनिंग कैपिटल है, इसमें कभी कुछ जुड़ता है, इसमें से कभी कुछ कट जाता है, और उसी की मदद से जो कैपिटल आती है वो कहलाती है क्लोजिंग कैपिटल। यानी ओपनिंग कैपिटल में कुछ चीजें जुड़ी, कुछ चीजें हटी, कुछ चीजें वापस जुड़ गई और उसकी मदद से आ गया क्लोजिंग कैपिटल। पर सर क्या जुड़ेगा? तो देखें अपन ने क्या जोड़ा था। अपन ने पांचवें नंबर की कोई चीज जोड़ी थी, तो पांचवा नंबर ये रहा।
तीन हजार के गुड्स थे जिनको पांच हजार में बेचा था, यानी दो हजार का प्रॉफिट हुआ था और हमने इसको जोड़ दिया था। तो क्या मैं यहां पर इस चीज को ऐसे लिख दूं कि ओपनिंग कैपिटल में मैंने प्रॉफिट को जोड़ा था, और जो समझदार होंगे वो ये बता देंगे कि सर अगर लॉस होगा तो मैं उसको माइनस कर दूंगा, सिंपल भाषा, लॉस होगा तो माइनस कर देंगे, ठीक है। और भी कुछ जोड़, ये देखो ये अपन ने कुछ हटाया है छठे नंबर पे, paid five thousand as rent and eight thousand as salary. तो भाई ये तेरह हजार रुपए का मेरा लॉस था जो मैंने हटा दिया, मेरी बात सिद्ध हो, हो गई ना सिद्ध जो मैंने बोला। अच्छा और कुछ किया था क्या है? अच्छा एक तीन हजार और हटाया, देखा क्या का Ram withdraw three thousand for personal use, यानी ड्रॉइंग। अच्छा तो अगर ड्राइंग की जा रही है तो उसको माइनस करते हैं क्या कैपिटल में से? हाँ साहब करते हैं। क्यों करते हैं? तू पैसा घर ले गया तो तेरी कैपिटल कहां से सिद्ध हुई वो, तू तो घर ले गया उसको। तो यहीं पे क्या मैं लिख सकता हूं क्या कि इसमें से ड्राइंग हटा दी जाती है? सर बस हो गया क्या? नहीं, एक चीज और लिख लेते हैं, पूरे क्वेश्चन में सब कुछ ही हो तो तो जरूरी है। एक चीज और, क्या चीज और है सर? मान लो अगर कोई एडिशनल कैपिटल ले आया तो उसको मतलब कोई और कैपिटल लगा दे, तो इसकी मदद से क्या आ जाएगा सर? क्लोजिंग कैपिटल। बस ये इतना ही है, यही फॉर्मूला है और आपको यही याद रखना है। अगर आपको क्वेश्चन में ओपनिंग कैपिटल निकालने को बोल दे, जैसे इसकी मदद से तो क्लोजिंग आ रही, तो नया फॉर्मूला लगा के अपनी बहुत ज्यादा समझदारी का प्रूफ नहीं देना है। तो आपको इसी फॉर्मूले में सब पुट कर दो, जो अननोन वैल्यू है उससे आंसर आ जाएगा। ऐसा इधर उधर भागने की ज्यादा जरूरत है नहीं, ठीक है ना। तो चलो यही चीज आपको समझनी है और इसको और पुख्ता करने के लिए अपन कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। मैं छह सात क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर आया हूं word problems के, वो कर लेते हैं। बस अपन ने क्या क्या ध्यान रखा है कि सर ओपनिंग से क्लोजिंग पे आ सकते हैं अपन, assets equal to capital plus liability होती है, बैलेंस शीट का टोटल बराबर होता है और बैलेंस शीट जनरली क्लोजिंग की ही बनती है। बस यही चीजें हैं, इनको दिमाग में बिठाओ, चलो करते हैं। अब देखो एक और ध्यान रख लेना, लाइबिलिटी में कौन कौन सी चीजें आती है अपन ने पहले पढ़ा हुआ है, क्रेडिटर पढ़े हुए हैं, ठीक है, बिल्स पेबल पढ़ा हुआ है, ऐसे ध्यान रखना ना आप बस। चलो कुछ क्वेश्चन करते हैं। देखो पहले ही नाम आ गया, कैपिटल चार लाख, क्रेडिटर तीन lakh, revenue earned during the period यानी कि एक तरीके से प्रॉफिट।
Expenses incurred during the period, losses, value of unsold goods यानी कि स्टॉक। ठीक है, क्या कैलकुलेट करना है भैया वो तो बता। कैलकुलेट टोटल एसेट, क्या करना है? टोटल एसेट। अरे कितना आसान है सर, कैसे आसान है देखो, assets is equal to capital plus liability, ये तो आपको पता है क्या, एवरीवन से सुनो। ठीक है, देखो कैपिटल आपको दे रखी है 4 लाख की, क्रेडिटर क्या होते हैं बेटा, अपनी लाइबिलिटी होती है क्या, तो यहां 3 लाख लिख दिया। रेवेन्यू प्रॉफिट कैपिटल में जुड़ जाता है, अपन ने अभी पढ़ लिया ना, साल के अंत की कैपिटल निकालनी है अपने को। ठीक है, एक्सपेंसेस माइनस हो जाते हैं। ठीक है, अब स्टॉक लिखा हुआ है तो देखना स्टॉक क्या है, स्टॉक भी एक एसेट ही है ना, तो हम स्टॉक को लिखें या ना लिखें उससे ज्यादा कुछ फर्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि हमें टोटल एसेट निकालना है, तो जो एसेट आएगा उसमें स्टॉक ऑलरेडी काउंटेड ही माना जाएगा। ठीक है ना, तो देखो भाई कितना हो गया, ये हो गया साढ़े पांच, चार और पांच हो गया साढ़े नौ, प्लस तीन लाख कितना हो गया भाई, बारह लाख पचास हजार रुपए। ये आ गए आपके एसेट्स की वैल्यू। चेक कर लीजिए एक बार, देख लो भैया एक बार क्वेश्चन कैसे अपन ने सॉल्व करा है, आराम से देख लो, कोई जल्दीबाजी नहीं है, देख लो आराम से। हो गया, आगे बढ़े अगले सवाल की तरफ। बोलो चल रहे, समझ में आ गया ना, क्लियर? ओके, अगला सवाल, Ram commence a textile business on 1 April 2023। अब देखो तारीखों का मह-, मकसद बहुत जरूरी है। तारीखों का मकसद क्यों जरूरी है समझना। अगर हमें तारीखें पता नहीं होंगी तो हमें समझ में नहीं आएगा कैपिटल कौन सी वाली कौन सी है। जैसे एग्जा-, इस क्वेश्चन को छोड़ते हैं, 1 अप्रैल 2023, 31 मार्च 2024, यहां लिखा है 5 लाख, यहां लिखा है 3 लाख। अगर मैं यहां से तारीखें गुल कर दूं, गायब कर दूं, तो क्या आप मुझे बता सकते हो ओपनिंग कौन सी है, क्लोजिंग कौन सी? पॉसिबल ही नहीं है। सर लॉस हुआ होगा तो ये वाली ओपनिंग क्लोजिंग होगी, प्रॉफिट हुआ होगा तो ये वाली होगी, पर कोई लॉजिकल एक्सप्लेनेशन तो नहीं है। तो एक्सप्लेनेशन देने के लिए हमें समझ में आता है भाई ओपनिंग पहले ये आया तो ये ओपनिंग होगी, उसके बाद 2024, 2023 पहले आएगा, 2024 बाद में आएगा, तो सर ये क्लोजिंग होगी। समझ में आ गया, क्लियर है? चलो आगे बढ़े। जो समझदार हैं, जो पूछ रहे हैं सर स्टॉक 2 लाख रुपए इनको क्यों नहीं लिखा है, बेटा लिख लेता यहाँ पर तो तेरा 10 लाख पचास हजार आ जाता, फिर उसमें 2 लाख तू जोड़ता, इतनी मेहनत क्यों करनी है। चलो, तो Ram commence the textile business 1 April 2023 with capital of 30,000। देख लो इसने बोला 1 अप्रैल 2023 को कैपिटल है, तो ये कौन सी कैपिटल हो गई, Opening capital on 31 मार्च 2024 his asset वर 50 लाख रुपए, एसेट पचास हजार रुपए, सॉरी 50, लाइबिलिटी है 10,000 रुपए। कौन सी तारीख को? 31 मार्च 2024, यानी कि ये कौन सी है? क्लोजिंग है सर, साल के अंत के हैं। Find out is closing capital and profit, दो चीजें निकालनी, क्लोजिंग कैपिटल और प्रॉफिट। पहले तो क्लोजिंग निकाल लेते हैं, चलो कैपिटल निकालना तो बहुत आसान है, assets equal to capital plus liability. कौन सी तारीख की अपन निकाल रहे सर? 31 मार्च 2024 की, क्योंकि आपको एसेट और लाइबिलिटी उसी तारीख के पता है। 50,000 इक्वल टू कैपिटल प्लस 10,000, तो कैपिटल कितना आ गया? चालीस, साठ हजार नहीं हुआ रे, इधर जाके माइनस होगा। कौन सा? क्लोजिंग। चलो सर क्लोजिंग तो बहुत आसान था, मतलब एसेट लाइबिलिटी गिवन थे, क्लोजिंग में क्या दिक्कत थी सर? दूसरी चीज बताओ, प्रॉफिट कैसे निकालेंगे? डरना नहीं, अपने पास एक फॉर्मूला है, कौन सा? एक ही है, ये रहा, इसी से सारे काम, सारे काम इससे कर लूंगा मैं। देखो अब इस क्वेश्चन में ड्राइंग अवेलेबल नहीं है तो नहीं लिखेंगे इसको, एडिशनल कैपिटल नहीं है नहीं लिखेंगे, ये नहीं है ये नहीं लिखेंगे, प्रॉफिट ही निकालना है, ठीक है। तो मैं अपना वही रामबाण फॉर्मूला लिख देते हैं, opening capital plus profit is equal to closing capital, ठीक है। ओपनिंग कितनी थी? 30,000 plus profit is equal to 40,000 रुपए। समझदार आदमी प्रॉफिट इक्वल टू, देख लो एक बार, हर सवाल का बहुत आसान जवाब है अगर आप उन सवालों को आंखें खोलकर देखते हैं तो। आंखें खोल लो, देखो अच्छा ये ये पॉसिबल है क्या, ये ये हो सकता, हटो मैं ले हट जा, तेरी बात सुन लेता हूं, देख भली वीडियो रिकॉर्डेड है, बिल्कुल खटाक से समझ में आ जाता है, अरे ये बोल रहा होगा ये सब, है ना, है ना, है ना, लाइक ठक दे इसी बात से। हाँ जी समझ में आ गया, क्लियर है, आगे बढ़े। प्रश्न क्रमांक 3, फटाफट करेंगे, छोटे मोटे सवालों के लिए ज्यादा टाइम नहीं लगाते अपने। A commenced the cloth business on 1 अप्रैल 2018, ठीक है सर, सेम ही क्वेश्चन हो गया ये, 30,000, हाँ सेम ही हो गया यार, एक सेकंड को सेम ही क्वेश्चन दे दिया उन्होंने, ठीक है सेम ही क्वेश्चन हो गया, तो इसको रहने दो, ये वाला करते हैं। Calculate the total asset if, total asset आपको निकालने हैं, कैपिटल दे रखा है, क्रेडिटर दे रखे हैं, क्रेडिटर क्या होती है? लाइबिलिटी, प्रॉफिट दे रखा है, लॉस दे रखा है। अब सवाल पूछो सर, सर ओपनिंग निकालने हैं या क्लोजिंग निकालने हैं, कुछ नहीं गिवन ना क्वेश्चन में, तो जो जो है सबको इस्तेमाल करके निकाल दो। कैसे? Asset is equal to capital plus liability, बस इतना सा कर दो। कैपिटल कितनी है? चालीस हजार रुपए। क्रेडिटर कितने हैं? पच्चीस हजार रुपए। और यहाँ प्रॉफिट लॉस गिवन है तो उसको अपन एडजस्ट कर ही देते हैं। प्रॉफिट कितना है? पचास हजार रुपए। लॉस कितना है? चालीस हजार। तो लॉस माइनस प्रॉफिट ऐड, पचास माइनस चालीस बचा दस और ये हो गया पचास, चालीस से चालीस कट गए, प्लस पच्चीस, तो एसेट कितने आ गए आपके? पिछहत्तर हजार से ऐसा नो। ठीक है, आसान हो गया। सवालों को करो, जितना प्रैक्टिस करोगे इतना बढ़िया तरीके से आप लोगों के जवाब आएंगे। अच्छा, आपको एक कमाल की बात बताऊं, मानोगे? हमने अपनी टीम को बढ़िया चार पांच साल हो गए अब टीम को, तो कोई दिक्कत नहीं है, बोला ढूंढ के निकाल लो, किसी अलग अलग बढ़िया बढ़िया किताबें दे दी, उनसे निकालिए और आप क्वेश्चन जो है बता दो। और एक शर्त है कि ये वाले क्वेश्चन मैं पहले नहीं देखूंगा, मैं जितने भी सवाल आपको कराता हूं वो सारे के सारे रॉ होते हैं और इस वीडियो में हम कोई कट नहीं लगाते। हाँ यकीनन कि भाई अगर जैसे ये आ गया, जैसे अभी आ गया था ये दो डबल क्वेश्चन, तो मैं बोल देता हूँ कभी कभी हटा दो यार इसको, फोकट में एक ही क्वेश्चन दो बार दे दिया तुम लोगों ने, बाकी कोई कट नहीं लगाते हम। फील आना चाहिए ना यार, पहली बार कर रहे हैं, तुमको भी लगना चाहिए ना यार, एक टीचर अगर पहली बार किस सवाल को देखता है वो कैसे उसको अप्रोच करता है। सोच के देखो पेपर में तुम टीचर के तरीके से सवालों को अप्रोच करने लग गए, इससे बेहतर क्या हो सकता है? कुछ भी नहीं। दायरा बढ़ाओ सोच का। चलिए अगला सवाल करते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच, here it comes. Shyam started a business on एक अप्रैल दो हज़ार बाईस with a capital of ten thousand rupees. एक अप्रैल दो हज़ार बाईस capital, opening capital, borrowed तीन हजार from a friend, borrowed liability. He earned a profit of पांच हजार रुपए, प्रॉफिट हो गया। विड्रॉ कैश, ड्रॉइंग हो गया, पर्सनल यूज के लिए ना। क्लोजिंग कैपिटल बतानी है। अच्छा एक देखो कमाल की चीज, क्लोजिंग कैपिटल निकालनी है, ओपनिंग गिवन है, तो लाइबिलिटी क्यों काम में आएगी? <laughs> लाइबिलिटी कहीं काम में ही नहीं आएगी, पॉकेट में लोन देने की बात कर रहा है, बेवकूफ बना रहा है हमें। Opening capital is equal to या opening capital plus profit, profit है ना इसको, लॉस है नहीं क्वेश्चन में, ड्राइंग है तो ड्राइंग माइनस कर देते हैं, is equal to closing capital. Answer आ गया भाई अपना, देखो कितनी आसानी से, कितनी है ओपनिंग दस हजार, प्रॉफिट पांच हजार, ड्राइंग चार हजार, क्लोजिंग कितनी आ गई भाई, क्लोजिंग, क्लोजिंग आ गई ग्यारह हजार।
हो गया काम खत्म, क्लियर, इजी, आसान, सिंपल, बोलो हाँ आसान है ना, बहुत बढ़िया। अगला सवाल करें, चलो। Raju started a business with capital of 15,000 on 1 April 2023। Opening capital, अब तो आसान हो गया, अब लग रहा है ना कि सर ये तो बच्चों वाले सवाल है, है ना। राजू ने धंधा शुरू करा 1 अप्रैल 2023 को 15,000 रुपए से, तो भाई शुरुआत की कैपिटल ओपनिंग। पूरे साल में उसने प्रॉफिट बनाया 3,000 रुपए, लाइबिलिटी बनाई उसकी। He owns 2,500 to supplier of goods. What is the total asset of the business on 31 मार्च 2024? फटाफट बताओ, फटाफट बताओ, एक मिनट का टाइम दे रहा हूं, जल्दी करो। एसेट बताने हैं आपको उसके। हो गया, हो गया क्या? कितना आसान है देखो, डायरेक्ट कर दूं। कैपिटल प्लस लाइबिलिटी, 15,000 रुपए प्लस प्रॉफिट 3,000 रुपए प्लस 2,500 रुपए की लाइबिलिटी, कितना हो गया? पंद्रह दिन अट्ठारह, बीस हजार पांच सौ। ये हो गया आपका टोटल एसेट। काम खत्म हो गया। एक बार देख लो, अब इससे ज्यादा बढ़िया तरीके से नहीं करूंगा, समझ गए? आसान है। चलो एक क्वेश्चन और करें, अंतिम कर लें। कितने दो है क्या? दो ही है, चलो कर लेते फटाफट, है ना, छोटे छोटे क्वेश्चन है, दो है, कर लेते, एक कर लेते, एक आप कर लेना। कौन सा करें बोलो? ये तो बहुत आसान है यार, ये वाला कर लेता हूं ऊपर। Heera started a business on 1 April 2022 with capital of, ए तू कहाँ चला गया वापस आ। हाँ, विद अ कैपिटल ऑफ 25,000 रुपए opening capital and a loan of 12,500 borrowed from Shyam, loan यानी liability. He had introduced additional capital, additional capital है, विड्रॉल है यानी ड्राइंग है। और 31 मार्च 2023 एसेट्स पर एसेट दे रखे हैं क्लोजिंग वाले, क्लोजिंग एसेट, कैपिटल ऑन 31, क्लोजिंग कैपिटल आपको निकालनी है, ये निकालनी है। प्रॉफिट जो है वो भी कैलकुलेट करना। चलो अच्छी बात है, प्रॉफिट कैलकुलेट करना है और क्लोजिंग कैपिटल आपको कैलकुलेट करनी है। अब देखो इसमें बड़ा समझदारी वाला बात है, अगर आप इसमें पहले क्लोजिंग कैपिटल निकालते हो तो आंसर कभी नहीं आएगा। तो पहले अगर आप प्रॉफिट निकालते हो तो आपका आंसर नहीं आएगा। इस क्वेश्चन को आप थोड़ा सा लॉजिकली लेके चलना पड़ेगा। क्यों लेके चलना पड़ेगा सर? क्योंकि हमारे पास यहाँ एसेट है और लाइबिलिटी है, मतलब यह क्लोजिंग एसेट गिवन है आपको।
लोन यानी लाइबिलिटी गिवन है। तो सबसे पहला काम क्वेश्चन को इसी सीक्वेंस में करना है। सबसे पहले क्लोजिंग कैपिटल ही फाइंड आउट होगा, पहले प्रॉफिट निकाला नहीं जा सकता, क्योंकि प्रॉफिट निकालने के लिए आपके पास कैपिटल होनी जरूरी है। प्रॉफिट निकालने के लिए कैपिटल जरूरी है। कैपिटल कब तक नहीं आएगी? जब तक आप उसको कैलकुलेट नहीं करोगे। तो you can't find out profit before finding capital. तो एसेट आ गए आपके पिचहत्तर हजार, कैपिटल सर हमें पता नहीं, लाइबिलिटी हमारे को गिवन है कितनी, बारह हजार पांच सौ। तो कैपिटल कितनी आ गई, माइनस करेंगे इधर जाके सिक्सटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ठीक है, आगे बढ़े, आगे देखो इधर आ जाओ। अब हम बात करते हैं क्लोजिंग कैपिटल की। तो वही अपना पुराना formula, opening capital plus profit. अब इसमें ड्राइंग भी है, minus drawing plus additional capital is equal to closing capital. क्योंकि इसमें हमें एक बार पढ़ने के बाद समझ में आया कि सारी चीजें अवेलेबल है। ठीक है जी, तो ओपनिंग कैपिटल कितनी है, पच्चीस हजार। प्रॉफिट देना आपको कितना हुआ है ये हमें पता नहीं है, तो प्रॉफिट को पी लिख देते हैं। ड्राइंग कितनी है, ड्राइंग है हमारी सात हजार पांच सौ। एडिशनल कैपिटल कितनी है, बारह हजार पांच सौ। इससे हमारा आंसर कितना आ रहा है, बासठ हजार पांच सौ। यहां तक क्लियर है, समझ गए, बहुत आसान है। इसको इधर ले जाते हैं, तो पच्चीस हजार प्लस प्रॉफिट माइनस ये गया पचास, पचास में जोड़े तो सत्तावन पांच सौ, ये इधर चला गया, तो प्रॉफिट इज इक्वल टू कितना हो गया, पच्चीस, पच्चीस और सात, बत्तीस हजार पांच सौ। देख लो भैया, थोड़ा सा मैंने कैलकुलेशन स्किप करी है क्योंकि जगह अपने पास थोड़ी सी कम है। ठीक है जी, आसान है, इजी है। ठीक है, ये अपन ने इसको इस इक्वेशन को सॉल्व करा है, जिनको समझ में नहीं आया बेटा इसको आप सॉल्व कर लेना, आपका आंसर पटा करके आ जाएगा। ठीक है, इजी है, आसान है, सिंपल है, हो गया, खत्म हो गया ना। ठीक है, आखिरी सवाल है, आखिरी आप आराम से कर लो। क्या कराऊं, चलो करा देते हैं, खत्म करते हैं। ऑन इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस, ये दो हज़ार बाईस गिवन है, ये दो हज़ार तेईस है, तो ये होगा क्लोजिंग डेट्स बड़े काम किए। Total asset and external liability वर दो लाख एंड छह हजार रुपए। एसेट दो लाख शॉर्ट में करूंगा, लाइबिलिटी छह हजार रुपए। ठीक है, during the year the proprietor had introduce a capital, additional capital बीस हजार रुपए, ड्राइंग बारह हजार रुपए, प्रॉफिट आपको गिवन है बीस हजार रुपए। आपको ओपनिंग कैपिटल निकालनी है, बड़ी मस्त क्वेश्चन है, चलो करते हैं इसको। आपको ओपनिंग निकालना है। अब बोलोगे साहब ओपनिंग निकालना कैसे निकालेंगे, वही तरीका है, पहले क्लोजिंग पता करो। क्लोजिंग के लिए गिवन है asset equal to capital plus liability. तो मैं यहाँ डायरेक्टली लिख रहा हूँ, इतने क्वेश्चन करने के बाद आप समझ गए होंगे आप। दो लाख ही है ना बेटा, ये दो लाख और छह हजार, मेरे को गड़बड़ क्यों लग रही है, चलो लग रही है तो देखेंगे। दो लाख में से छह हजार गए तो कितने बचे, एक लाख चौरानवे हजार। मैं एक बार क्वेश्चन देखूं क्या जो टीम ने लिखा है, ऐसा तो नहीं मेरे को गलत, ये दो लाख और छह हजार अमाउंट मेरे को थोड़ा कम लग रहा है, रुको एक बार देख लेते हैं। यार ये क्वेश्चन कहाँ से उठा लिया उन्होंने, हाँ चलो ठीक ही होगा, मेरे को देख मिल नहीं रहा है क्वेश्चन। चलो during the year the proprietor has introduced additional capital, वो छोड़ो, ये आ गई आपकी क्लोजिंग, क्या आ गई, क्लोजिंग कैपिटल आ गई, asset equal to capital plus liability. इसको ऐसे मिटाते हैं और ओपनिंग निकालते हैं, सेम ही फॉर्मूला लगाएंगे, कोई दिमाग नहीं लगाना उल्टा सीधा, ठीक है। Opening capital plus profit minus drawing plus additional capital is equal to closing, ठीक है। मैंने सेम वही फॉर्मूला अप्लाई किया है, ओपनिंग प्लस प्रॉफिट, प्रॉफिट कितना हुआ है साल का, बीस हजार रुपए, ड्राइंग कितनी करी है बारह हजार रुपए, एडिशनल कैपिटल कितनी ली है और बीस हजार रुपए, वाह, is equal to closing. Closing कितनी आई अपनी, एक लाख चौरानवे हजार, तो हो गया चालीस, चालीस हजार माइनस बारह हजार, तो ये हो गया अट्ठाईस हजार इज इक्वल टू एक लाख चौरानवे हजार। तो ओपनिंग कितनी आ गई, एक लाख चौरानवे हजार माइनस अट्ठाईस हजार, कितना हो गया देखो, एक चौरानवे से तीन गए, तीस गए तो कितने बचे, तीस गए तो एक चौसठ, एक सड़सठ, एक लाख सड़सठ हजार, ये आपका आ गया आंसर, यानी कि क्लोजिंग कैपिटल। क्लियर हो गया क्या, ओपनिंग कैपिटल क्लियर हो गया क्या, आसान है। तो हमने अमूमन आपके सारे प्रकार के क्वेश्चन जो हैं वो समाप्त कर दिए हैं। आपका accounting equation पूरा चैप्टर खत्म हो गया है। इस चैप्टर की MCQ लाइव क्लास अटेंड करनी है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगा। Use code Gaurav J for free entry. मिलता है अगली वीडियो के साथ, कोई दिक्कत को परेशानी जरूर बताएं। Till then, मार्गो की वाचिंग, गुड नाइट, बाय बाय, नमस्कार।